हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर ट्वेंटी करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट नाइन दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन। राजू विद्यालय के लिए तैयार हो रहा था, इसीलिए वह अपना नाश्ता भोजन बहुत तेज़ी से और ठीक से चबाए बिना ही कर रहा था। उसकी माँ ने उसे भोजन निगलने से पहले ठीक से चबाने को कहा। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों कहा? चलिए पता करते हैं। तो देखो क्या हुआ, राजू अपने स्कूल के लिए तैयार हो रहा था, लेट हो रहा होगा, तो उसने जल्दी जल्दी भोजन करना शुरू कर दिया। तब उसकी मदर ने उसको बोला कि बेटा खाना जो आप भोजन खा रहे हैं उसे निगलने से पहले अच्छे से चबाओ। तो क्या भोजन को चबाना ज़रूरी है? तो आइए आज हम अपनी वर्कशीट में इसी के बारे में जानेंगे। भोजन का अंतर्ग्रहण मुख द्वारा होता है, मतलब कि जब भोजन को हम इनटेक करते हैं, अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं, तो कहाँ से होता है अंतर्ग्रहण? मतलब कि अंदर लेना, कहाँ से लिया जाता है? मुख द्वारा। भोजन को शरीर के अंदर लेने की प्रक्रिया को हम अंतर्ग्रहण कहते हैं। भोजन को शरीर के अंदर लेने की मतलब भोजन क्या होता है, अगर देखो भोजन बाहर रखा है तो क्या आपका शरीर को एनर्जी मिलेगी? नहीं मिलेगी ना। तो भोजन को शरीर के अंदर लेने की प्रक्रिया को, क्रिया को हम क्या कहते हैं? अंतर्ग्रहण कहते हैं। भोजन दांतों की मदद से छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस दिया जाता है। तो सबसे पहले देखो भोजन कहाँ गया? आपके मुख में गया। अब मुख में जाने के बाद सबसे पहले वो किसके कांटेक्ट में आएगा? दांतों के और जीभ के कांटेक्ट में आएगा। अब सबसे पहले दांत क्या करते हैं? भोजन को छोटे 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 टुकड़ों में पीस देते हैं। यह भोजन के पाचन और आसान अंतर्ग्रहण में मदद करता है। अब ये क्या करेगा भोजन को पाचन में, अगर देखो अगर आपने एक बड़ी बाइट ली है और उसको निगलने में आपको क्या होगी, दिक्कत होगी, अंतर्ग्रहण करने में दिक्कत होगी। यही आपने भोजन को अगर छोटे दांतों के थ्रू क्या कर दिया, छोटे छोटे टुकड़ों में उसको पीस लिया है, तो भोजन के पाचन में एक तो उसको डाइजेस्ट करना आसान हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा, उसका अंतर्ग्रहण जब हम उसे निगल रहे हैं तो हमें अंतर्ग्रहण करना भी आसान हो जाएगा। हमारे दांतों की आकृति भिन्न भिन्न होती है, उनके कार्य भी भिन्न भिन्न होते हैं। तो हमारे जो मुख के अंदर, मुंह के अंदर जो दांत है बेटा, वो उनकी आकृति भी भिन्न भिन्न होती है और उनका जो कार्य है वो भी भिन्न भिन्न होते हैं। तो आइए देखते हैं, हमारे मुंह के अंदर चार प्रकार के दांत मिलते हैं बेटा, जिन्हें हम देखिए यहाँ पे नाम दिया गया है कृंतक, रदनक, अग्रचर्वणक और चर्वणक। तो देखते हैं पहले सबसे कृंतक। यह कृंतक या दंशन करने वाले दांत। यहाँ पे देखो जो आगे वाले दांत है ना बेटा, देखो ये जो दांत दिए गए हैं, एक सेकेंड, जो ये दो दांत दिए गए हैं इन्हें हम क्या कहते हैं? कृंतक। जब क्या आते हैं किसी भी चीज़ को तोड़ने के लिए, कृतन मतलब कि अगर आप बाइट को खा रहे हैं किसी जैसे कि आप एप्पल खा रहे हैं या कुछ चीज़ खा रहे हैं, तो आप इन्हीं दो दांतों की वजह से ध्यान से देखो, अभी आपने देखा होगा कि इन्हीं दो दांतों की वजह से आप क्या कर पा रहे हैं, उसको बाइट को ले पा रहे हैं। तो कृतन क्या है? कृतन और दंशन करने वाले दांत। तो आगे के जो दो दांत हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? कृंतक। उसके बाद आता है रदनक। रदनक चीरने तथा फाड़ने के लिए ये जो यहाँ पे दो दांत दिए गए हैं दोनों तरफ के, बेटा कलर चेंज करके दिखाती हूँ।
यहाँ के जो ये दो दांत हैं और ये जो दांत हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम रदनक कहते हैं। ये चीरने और फाड़ने के काम आते हैं। ये क्या काम करते हैं? चीरने और फाड़ने का काम करते हैं। उसके बाद आता है अग्रचर्णक। उसके बाद क्या आता है? अग्रचर्णक, चबाने और पीसने का काम। तो जो ये वाले दांत हैं ना बेटा, देखो ये वाले दो और यहाँ से ये दो लेते हैं हम। जो ये वाले दांत है देखो, इन्हें हम क्या कहते हैं? अग्रचर्णक। इन्हें क्या कहा जाता है? अग्रचर्णक। चबाने और पीसने, जितना भी चबाना का काम करता है, जो आप बाइट खा रहे हैं उसको चबाने का काम कौन करता है? अग्रचर्णक। और अंत में है चवर्णक दांत। जैसे कि ये देखो, ये इसमें कलर चेंज करते हुए एक सेकेंड, जैसे कि दिया गया है अग्रचर्णक। तो देखिए ये जो पीछे के तीन दांत हैं, ये वाले, ये वाले क्या कहलाते हैं? चवर्णक। चवर्णक मतलब चबाने और पीसने का काम। इनका भी काम क्या है? चबाना और पीसना। चवर्ण, अग्रचर्णक का भी चबाना और पीसना, उसको और बारीक और अच्छे से करना भी काम किसका है? चवर्णक का। तो हमने देखिए चार प्रकार के दांत मिलते हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचर्णक एंड चवर्णक। ठीक है, अब आगे देखते हैं बेटा। अब ये हुआ दांतों का काम कि दांतों ने क्या किया, भोजन को चबाने में काम मदद करी। अब देखते हैं जीभ। अब हमारे मुख, मुख के अंदर जीभ भी है ना, तो देखते हैं इसका क्या काम है। हमारे मुख में लाला ग्रंथि होती है जो लाला रस या लार को स्रावित करती है। अब हमारे मुख में जो जीभ है ना बेटा, देखो इसके अलावा हमारे मुख में क्या होती है, लाला ग्रंथि होती है। कौन सी ग्रंथि होती है? सलाइवा, जिसमें लार को हम क्या कहते हैं, सलाइवा। तो सलाइवरी ग्लैंड होती है, लाला ग्रंथि होती है जो लाला रस को या लार को स्रावित करती है। लाला रस यानी जो लार है भोजन में उपस्थित मंड को शर्करा में बदल देता है। तो लार रस क्या करता है, भोजन का पाचन, देखो भोजन को डाइजेस्ट करना यहीं से मुख से ही स्टार्ट हो जाता है। तो लाला रस क्या करता है, भोजन में उपस्थित जितना भी मंड है, स्टार्च है, उसको शर्करा में परिवर्तित कर देता है। यदि हम कुछ समय के लिए एक रोटी का टुकड़ा चबाते हैं तो उसका अनुभव कर सकते हैं। जब तक लार ठीक से मिश्रित हो जाती है तो रोटी का स्वाद मीठा हो जाता है। तो देखो अगर आप कुछ समय तक एक चीज़ को चबाते हैं तो क्या होगा, देखो लार के दो काम हो गए, जीभ के, जीभ के देखो काम हुआ, जीभ, पहले हम देखते हैं लाला ग्रंथि जो सलाइवरी ग्लैंड है उनके क्या काम है, वो क्या करती है, भोजन को, भोजन का पाचन यहीं पे स्टार्ट कर देती है। जितनी भी भोजन में मंड होती है ना उसको शर्करा में परिवर्तित कर देती है। अगर आप रोटी को कुछ समय तक अपने मुख में रखेंगे तो उसका स्वाद आपको थोड़ा थोड़ा मीठा लगने लग जाएगा। ठीक है, ऐसा आप घर पर भी कर कर देख सकते हैं, ये अनुभव आप घर पर करके देखिएगा बेटा। नेक्स्ट है जीभ। यहाँ पे हम देखते हैं जीभ। देखो जीभ, आप सब अपनी जीभ को महसूस कर सकते हैं। जीभ एक मांसल पेशी अंग है, मतलब एक मांसल मतलब कि एक मांस से भरा हुआ पेशीय अंग है जो पीछे की ओर मुख गुहिका के अधर तल से जुड़ी होती है। जैसे कि अधर तल मतलब नीचे की तरफ जो अंदर, जैसे कि आपके गले की तरफ जैसे ये जीभ है तो ये जीभ अंदर की तरफ पीछे की तरफ आपकी अधर तल पे नीचे की तरफ आपके गले से यहाँ से चिपकी हुई होती है, जुड़ी हुई होती है, जो पीछे की तरफ मुख गुहिका, मुख गुहिका मतलब मुंह का जो द्वार है जहाँ से भोजन अंदर जाएगा, मुख गुहिका के अधर तल से जुड़ी होती है। इस पर स्वाद कलिकाएं होती है। इस पर क्या होती है, स्वाद कलिकाएं होती है जो भोजन के विभिन्न स्वादों का पता लगाते हैं। जीभ क्या करती है, भोजन पर स्वाद कलिकाएं होती है, जीभ पर स्वाद कलिकाएं होती है तो जो भोजन के विभिन्न स्वादों का पता लगाती है। समझ में आ रहा है बेटा? आप जो भी खाना खाते हैं उसका टेस्ट आपको पता चलता है कि ये मीठा है, नमकीन है, खट्टा है, तो इसका पता कौन लगाता है, आपका जीभ। जीभ पर क्या होती है, स्वाद कलिकाएं होती है।
तो आइए देखते हैं कहाँ पे कौन सी कलिका होती है बेटा। देखो यहाँ का जो पोर्शन है बेटा, ये क्या है, मीठा। अगर आप कुछ भी मीठा खा रहे हैं तो उसका अनुभव जीभ के आगे जो आगे का पोर्शन है यहाँ से हमें पता चलता है कि ये मीठा है। आप एक चॉकलेट लीजिएगा और उसको पीछे से टच करिएगा तो क्या आप उसका अनुभव कर पाएंगे? उसका अनुभव नहीं कर पाएंगे। जब तक कि उसका जो लार है वो यहाँ तक ना आ जाएगी तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि ये मीठा है। नेक्स्ट है खट्टा। खट्टे का अनुभव हमें जीभ के इस तरफ से पता चलता है। जब हमारे मुंह में खट्टा जाता है, जब वो यहाँ पे पहुँचता है तब हमें खट्टे का अनुभव होता है कि ये खट्टा है। नमकीन का स्वाद हमें जीभ के जो अग्रभाग है यहाँ से हमें नमकीन का पता चलता है कि ये नमकीन है। और कड़वे का टेस्ट हमें यहाँ पर आता है। जब हम कोई चीज़ निगलते हैं तब वो हमें कड़वी लगती है ना। जब आप कोई दवाई लेते हो तो आपको निगलते वक्त कड़वी लगती है, क्योंकि यहाँ पे हमें कड़वे का अनुभव का पता चलता है। तो जीभ में ये क्या है, स्वाद कलिकाएं हैं जो हमें विभिन्न प्रकार के भोजन का स्वाद बताती है कि ये मीठा है या ये कड़वा है। ठीक है, तो अभी हमने देखा कि लाला ग्रंथि देखी, उसके बाद में हमने जीभ देखा। अब हम देखते हैं दांतों की देखभाल, एक अच्छी आदत। खाना खाने के बाद यदि हम दांत और मुंह साफ नहीं करेंगे तो मुख में अनेक हानिकारक जीवाणु वृद्धि करने लग जाते हैं। ये जीवाणु दांतों में फंसे हुए भोजन की शर्करा का विघटन कर अम्ल बनाते हैं और यह अम्ल धीरे धीरे दांतों को नुकसान पहुंचाता है। इसे हम दंत क्षय कहते हैं। बेटा आपने सुना होगा कि दांतों में कीड़े लगे। एक्चुअली दांतों में कोई कीड़ा नहीं लगता है। होता क्या है, अगर हम बहुत लंबे टाइम तक ब्रश नहीं करते, हम खाना खाने के बाद में ब्रश नहीं करते हैं, तो जो थोड़ा बहुत खाना हमारे दांतों में फंसा रहता है वहाँ पर हानिकारक जीवाणु वृद्धि करने लग जाते हैं और वो वृद्धि करके जो दांत है ना उसमें क्या करते हैं, शर्करा के साथ रिएक्शन करते हैं और वहाँ पे अम्ल बना देते हैं। क्या करते हैं वो दांत में क्या करते हैं, जब हम भोजन फंसा हुआ है उसके साथ रिएक्शन करते हैं और अम्ल बनाते हैं और धीरे धीरे जिससे क्या होता है ये अम्ल दांतों को नुकसान पहुंचाता है। इसे हम दंत क्षय कहते हैं। समझ में आया? दांतों में कीड़ा लगना एक्चुअली में क्या होता है, दंत क्षय होता है। दांतों में कोई कीड़ा नहीं लगता। ये क्या होता है कि ये जब जो सूक्ष्म जीव है वो वृद्धि करते हैं, हानिकारक जीवाणु वृद्धि करते हैं, तो वो क्या करते हैं, अम्ल बना देते हैं और ये अम्ल हमारे दांतों को नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए प्रतिदिन हमें कम से कम दो बार ब्रश करना या दांतों से दांत साफ करना चाहिए और कुछ भी खाने के बाद तुरंत कुल्ला ज़रूर करना चाहिए। अगर आप ऐसी जगह हैं जहाँ आप ब्रश नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आपको कुल्ला ज़रूर करना चाहिए और अच्छे से कुल्ला करना चाहिए, जिससे कि जितने भी आपके मुंह के अंदर जो खाना फंसा हुआ है वो ईजिली निकल जाए। ठीक है स्टूडेंट, अब हम करते हैं प्रश्न उत्तर। देखिए पहला प्रश्न क्या है, भोजन करते समय हमें ठीक से क्यों चबाना चाहिए? भोजन करते समय ठीक से नहीं चबाओगे तो क्या होगा? एक तो क्या करता है ये आसान पाचन में और अंतर्ग्रहण करने में हमारी मदद करता है अगर हमने उसको अच्छे से चबाया है। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो देखिए बेटा आंसर नंबर वन, भोजन करते समय भोजन को ठीक से चबाना चाहिए क्योंकि यह भोजन को आसान अंतःग्रहण मतलब अंदर निगलने और पाचन में मदद करता है। भोजन करते समय भोजन को ठीक से चबाना चाहिए क्योंकि यह भोजन को आसान अंतःग्रहण और निगलने में और पाचन करने में क्या करता है, मदद करता है। आइए अब करते हैं प्रश्न नंबर टू।
प्रश्न नंबर टू देखिए बेटा, हम दांतों की देखभाल किस प्रकार कर सकते हैं? तो दांतों की देखभाल किस कर से कर सकते हैं बेटा? हमें क्या करना चाहिए? हमें प्रतिदिन प्रतिदिन हमें कम से कम दो बार ब्रश दांतों से दांत साफ करना चाहिए या कुछ खाने में, खाने के तुरंत बाद हमें कुल्ला करना चाहिए। तो इन सब बातों का ध्यान रख के हम क्या कर सकते हैं, अपने दांतों की देखभाल कर सकते हैं। अब है प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से प्रत्येक का कार्य लिखें। हमें इनके कार्य लिखने हैं। लाला ग्रंथि, लाला ग्रंथि का क्या कार्य है बेटा? अभी हमने देखा था कि लाला ग्रंथि, मुख में जो लाला ग्रंथि है वो क्या करती है, लाला ग्रंथि लाला रस को स्त्राव करती है। किसका? लार जो होती है हमारे मुंह में सलाइवा होती है उसका स्त्राव करती है। तो लाला ग्रंथि का कार्य क्या है? लार का स्त्राव करना। लाला ग्रंथि लार का, लाला रस का स्त्राव करती है। तो ये हो जाएगा बेटा थर्ड का फर्स्ट। ठीक है, आप समझ रहे हैं ना, यहाँ पे मैं ये वाला फर्स्ट कह रही हूँ, आप इसका ना समझ लीजिएगा। जीभ, अब जीभ का क्या काम है बेटा बताइए, जीभ पे क्या होती है? जीभ पर, जीभ पर यहाँ पे लिखेंगे आप, जीभ पर टू का है ये, जीभ पर स्वाद कलिकाएं होती है जो भोजन के विभिन्न स्वादों का पता लगाती है। तो ये हो जाएगा इसके सेकंड का आंसर। ठीक है, जीभ का क्या हो जाएगा, जीभ पर स्वाद कलिकाएं होती है जो भोजन के विभिन्न स्वादों का पता लगाती है। ठीक है, ये हो जाएगा सेकंड का। अब हम थर्ड का देखते हैं बेटा, कंफ्यूज मत होइएगा, ये क्वेश्चन मैं पहले करवा चुकी हूँ, लाला ग्रंथि वाला अभी करवाया और ये इसके सेकंड का है, थर्ड का सेकंड है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं चवर्णक। चवर्णक क्या है बेटा, देखो ये क्या करता है, चवर्णक क्या करता है, यहाँ पे लिख लीजिएगा भोजन को, क्या लिखेंगे आप, भोजन को चबाने और पीसने का काम करता है, चबाने और पीसने का काम करता है। आप यहीं लिख दीजिएगा भोजन को चबाने और पीसने का काम करता है। चवर्णक क्या करता है, चवर्णक भोजन को चबाने और पीसने का काम करता है। पीसने के करने वाले दांत है, इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, थर्ड का आंसर हो जाएगा भोजन को चबाने और पीसने का काम करता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है बेटा, लार। लार का क्या काम है बेटा, देखो लार क्या करती है, लाला रस या लार, ये फोर्थ का हो जाएगा इसका। लाला रस भोजन में उपस्थित मंड को शर्करा में बदलता है। तो ये हो जाएगा फोर्थ का आंसर। इनका सिर्फ कार्य बताने हैं हमको, तो इसके कार्य हमने देख लिए। सबसे पहले लाला ग्रंथि क्या करती है, लार का है, यहाँ पे लिख दीजिएगा कि लार का स्राव करती है, जीभ पर स्वाद कलिकाएं होती है जो भोजन का स्वाद देती है, चवर्णक दांत भोजन को पीसने का कार्य करते हैं और लार क्या करता है, मंड को शर्करा में बदलने का कार्य करता है। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।